जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। हम लोग आज मॉडल सेट अड़सठ सिक्सटी एट को डिस्कस करने वाले हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला सवाल है, एक व्यक्ति ने अपनी गाड़ी चार हज़ार अस्सी रुपये में पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेची, तो बताओ वह उसे कितने रुपए में बेचे कि उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो। सिंपल सी बात है, अगर वो चार हज़ार अस्सी रुपये में बेच रहा है तो उसको क्या हो रहा है, पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही है। तो चार हज़ार अस्सी रुपये तो विक्रय मूल्य है ना, चार हज़ार अस्सी रुपये विक्रय मूल्य है। तो हम क्या करते हैं ना, चार हज़ार अस्सी जब विक्रय मूल्य है तो प्रतिशत रखते हैं विक्रय मूल्य का। विक्रय मूल्य का प्रतिशत कहाँ से मिलता है, लाभ या हानि से मिलता है। अगर हानि हो रहा होता है तो एक सौ में माइनस कर देते हैं, अगर लाभ हो रहा होता है तो एक सौ में प्लस कर देते हैं। तो जब चार हज़ार अस्सी में बेचा तो इसको पंद्रह प्रतिशत की हानि हुई, इसका मतलब सौ में माइनस करके रखेंगे पंद्रह परसेंट को क्या मिलेगा, पचासी परसेंट। अब कह रहा है इसको कितने में बेचे, अब ये विक्रय मूल्य फिर हमसे पूछ रहा है, तो इसको पंद्रह परसेंट का लाभ हो। अब इसको चाहिए लाभ पंद्रह परसेंट का, तो हम विक्रय मूल्य निकाल रहे हैं तो प्रतिशत फिर से विक्रय मूल्य का रखना पड़ेगा, लेकिन अब इसको लाभ चाहिए तो सौ में जोड़ कर रखेंगे कितना, एक सौ पंद्रह प्रतिशत। अब इसको सॉल्व करते हैं, सिर्फ कोना कोना गुना करना है, काटना नहीं है। तो ये पाँच से कट जाएगा सत्रह बार में और पाँच से कट जाएगा ये तेईस बार में। फिर सत्रह से एक हज़ार सॉरी चार हज़ार अस्सी को काट लेते हैं, सत्रह दूना हो गया चौंतीस और सत्रह चौके अड़सठ, दो सौ चालीस बार में। इधर तरफ तो सिर्फ एस पी बचा, इधर तरफ कोना कोना गुना कर लेते हैं दो सौ चालीस और तेईस को, तो जीरो हो गया, तेईस चौके बिरानवे का दो बाकी हो गया नौ। और अगर ऑप्शन में देखें तो लास्ट में दो जीरो एक ही ऑप्शन में, तो यही हम उत्तर कर लेते हैं, आगे बनाने की आवश्यकता भी नहीं है। बाकी गुना करना चाहे तो कर सकते हैं, पचपन बीस आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, एक वर्ग का विकर्ण बीस मीटर लंबा है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। जब एक वर्ग है, ये ध्यान देना है कि ये वर्ग है और विकर्ण दे रखा है कि बीस मीटर है, तो इसका क्षेत्रफल पूछा है। तो हम लोग वर्ग का एक क्षेत्रफल, वर्ग के एक क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा सकते हैं कि एक बटे दो गुना विकर्ण का स्क्वायर। अगर हम ये फॉर्मूला लगा दें तो डायरेक्ट हमारा क्षेत्रफल निकल कर आ जाएगा विकर्ण से ही। तो एक बटे दो गुना विकर्ण कितना दे रखा है, बीस, बीस का स्क्वायर मतलब बीस गुना बीस कर लेते हैं, दो से बीस कट जाएगा दस बार में, बीस गुना दस क्या आ जाएगा, तो दो सौ metre square, option number C हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है? वह छोटी से छोटी संख्या है 735 में जोड़ने पर प्राप्त संख्या 8 से पूर्णतः भाज्य है। मतलब ये है कि 735 में एक छोटी से छोटी संख्या जोड़ना है, जब जोड़ देंगे तब वो संख्या 8 से पूरी तरीके से विभाजित हो जाएगा। एक तो आप इसे बाय ऑप्शन बना सकते हैं, जैसे पहले ऑप्शन में एक, 735 में एक जोड़ देंगे 736, देख लेंगे 8 से भाग लग रहा है कि नहीं। फिर अगर नहीं भाग लगा तो दो जोड़ देंगे, फिर देखेंगे आठ से भाग लग रहा है, जोड़ने के बाद जिसमें आठ से भाग लग जाएगा वही हमारा उत्तर हो जाएगा। एक तो ऐसे बना सकते हैं और एक कैसे बना सकते हैं बाय प्रोसेस इसका कि आठ से भाग लगाने की बात क्या है तो 735 में हम लोग आठ से भाग लगा देते हैं, नौ अट्ठे हो गया बहत्तर और यहाँ बच गया एक, एक बार में लगा दिए, शेष क्या मिला सात। तो हमसे जोड़ने की बात बोला ना, अगर घटाने की बात बोलता तो सीधे शेष ही हो जाता, लेकिन जोड़ने की बात क्या है तो जोड़ी जाने वाली संख्या होती है भाजक माइनस शेष। तो आठ में से सात को माइनस करते हैं क्या मिलेगा एक, तो जोड़े जाने वाली संख्या कौन सी है एक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <coughs> नेक्स्ट हमारा सवाल है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांच कुर्सी और दो मेज का मूल्य सात सौ पचास रुपये है तथा तीन कुर्सी व तीन मेज का मूल्य पाँच सौ चालीस रुपये है, तो एक मेज और एक कुर्सी का मूल्य हमसे पूछा है। भाई एक मेज और एक कुर्सी का ही मूल्य पूछा है ना, इस दूसरे वाले क्वेश्चन में अगर आके देखें तो हमसे ये कह दिया है कि तीन कुर्सी, तीन चेयर और तीन मेज का दाम जो है ना पाँच सौ चालीस रुपये है। अगर दोनों से तीन कॉमन ले लेते हैं और इधर तरफ भेज देते हैं तो एक कुर्सी और एक मेज का दाम क्या निकल कर आ जाएगा पाँच सौ चालीस ही, और तीन दोनों में से जो कॉमन लिए थे वो यहाँ पर आ गया, तीन से कट जाएगा एक सौ अस्सी बार में। तो एक कुर्सी और एक मेज का दाम सीधे यहीं से निकल कर आ गया एक सौ अस्सी। बाकी इसका फिलहाल इस क्वेश्चन में तो कोई काम नहीं पड़ा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो दशमलव पाँच गुना दो और बटे में है दो, इसका पूरा होल स्क्वायर है। तो हम ये कह रहे हैं दो दशमलव पाँच को जब दो से गुना करते हैं तो क्या मिल जाता है, या फिर ये भी तो कर सकते हैं दो से दो खत्म हो गया, दो से दो कैंसिल हो गया। आ, ये क्वेश्चन इस तरीके से नहीं लग रहा है, बाकी ये कुछ किसी और, एक बार हम इसको चेक कर ले रहे हैं कि किस तरह से क्वेश्चन है। अच्छा ये ऐसा ही क्वेश्चन है, तो इसमें काम करते हैं, काम ये करते हैं कि तो इसमें दो से दो कैंसिल कर लिए तो बचा क्या दो दशमलव पाँच और दो दशमलव पाँच का स्क्वायर, तो दो दशमलव पाँच का स्क्वायर कितना, पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस और स्क्वायर जब कर रहे हैं तो यहाँ एक अंक के बाद दशमलव है, यहाँ एक अंक के बाद दशमलव है और स्क्वायर करने के बाद दो अंक के बाद दशमलव छः दशमलव दो पाँच प्लस ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस और माइनस में एक है तो माइनस एक, एक सौ इक्कीस में से एक माइनस हो गया एक सौ बीस और एक सौ बीस और इसको जोड़ लेते हैं तो एक सौ छब्बीस दशमलव दो पाँच इसका उत्तर option number option number C इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, एक धनराशि दो वर्ष के पश्चात एक हज़ार चालीस रुपये हो जाती है, यदि दो वर्ष का साधारण ब्याज चालीस रुपये है तो ब्याज की दर क्या है। अच्छा, ये कह रहा है दो साल में कोई धन एक हज़ार चालीस हो जाती है, मतलब टोटल एक हज़ार चालीस हो जाती है, इसका मतलब ये एक हज़ार चालीस क्या दे रखा है, तो एक हज़ार चालीस मिश्र धन दे रखा है, मतलब सब मिलाकर एक हज़ार चालीस आएगा, जिसमें से चालीस रुपये क्या है, तो चालीस रुपये ब्याज है। भाई टोटल एक हज़ार चालीस रुपये है, जिसमें से चालीस रुपये तो ब्याज ही आया, तो बाकी बचा का रुपये क्या हो जाएगा, तो बाकी बचा एक हज़ार रुपये मूलधन होगा, सीधी सी बात है। तो हमसे पूछ रहा है ब्याज दर क्या है, दर बराबर क्या होता है, दर बराबर ब्याज गुने एक सौ, ब्याज हमारा है चालीस, ब्याज गुने एक सौ बटे मूलधन, मूलधन अभी तुरंत देखिए आया एक हज़ार और गुना करते हैं समय, समय कितना है दो साल, तो नीचे रख दिए दो, ये दो जीरो खत्म, एक जीरो यहाँ खत्म, दो से चार कट जाएगा दो बार में, तो दर क्या निकल कर आ गया दो प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। अब सवाल है, एक आयत की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर तथा एक विकर्ण सत्रह सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। अब इसे हमें सॉल्व करना होगा। <clears throat> क्या है ना, एक आयत की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर दे दिया है और विकर्ण दिया है सत्रह। अगर विकर्ण दिया है तो हम लोग फॉर्मूला पहले विकर्ण का लगाते हैं, तो विकर्ण का फॉर्मूला लगाते हैं तो विकर्ण की जगह पहले सत्रह रख लेते हैं बराबर। विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, root under L square plus B square. L तो हमें दे रखा है, एल कितना हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस और प्लस बी तो दिया ही नहीं है तो बी स्क्वायर। अब ये रूट इधर तरफ आएगा तो क्या बन जाएगा स्क्वायर, तो सत्रह का स्क्वायर क्या होता है दो सौ नवासी और ये प्लस दो सौ पच्चीस भी इधर तक दूसरी तरफ आके इधर तरफ आके माइनस हो जाएगा, तो दो सौ नवासी में से पच्चीस माइनस कर लेते हैं, क्या मिल जाएगा चौंसठ। तो क्या मिला, इधर बचा है चौंसठ बी स्क्वायर बराबर चौंसठ, फिर स्क्वायर को इधर भेज देते हैं रूट बन जाएगा, तो चौंसठ का रूट क्या होता है आठ, तो बी बराबर आठ मिल गया। हमसे पूछा आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई हमारे सवाल में यहाँ पंद्रह दे रखा है, तो लंबाई पंद्रह और चौड़ाई अभी तुरंत आठ निकाले तो पंद्रह अठे एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा इसका क्षेत्रफल।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अब हमसे पूछा इसका माध्यिका। माध्यिका जब भी निकालना हो तो क्या करना है ना, तो सारे संख्याओं को या तो बढ़ते क्रम में या तो घटते क्रम में सजा लेना है। अगर बढ़ते क्रम में ही सजाएं तो सबसे पहले आएगा बारह, फिर आ जाएगा चौदह, फिर आ जाएगा पंद्रह, फिर उसके बाद सत्रह, फिर बीस, फिर उसके बाद छियालीस, फिर आ जाएगा अस्सी। तो अब जैसे ही बढ़ते या घटते क्रम में सजा लेंगे, ये देखेंगे एकदम बीच में कौन सा पड़ रहा है, तो एकदम बीच में पड़ रहा है सत्रह, तो कहेंगे माध्यिका है सत्रह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच अनुपात चार के समतुल्य अनुपात कौन सा है, मतलब पाँच अनुपात चार जैसा कौन सा है। ये तो चार अनुपात पाँच है, ये तो कटेगा ही नहीं, ये पच्चीस से पाँच बार में, पच्चीस से चार बार में, तो यही तो हमारा पाँच अनुपात चार समतुल्य बट्टा क्या हो जाएगा सी नंबर, सॉरी समतुल्य अनुपात क्या हो जाएगा सी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह पैसे कितने रुपए के बराबर है, मतलब बारह पैसे को रुपए में बदलना है तो ये बारह पैसा था, इसको रुपए में बदलने के लिए एक सौ से भाग लगा दिए, तो चार से कट गया तीन बार में, चार से कट गया पच्चीस बार में, तीन बटे पच्चीस उत्तर नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल है, एक परीक्षा में तीन सौ साठ विद्यार्थी बैठे हैं, उनमें चालीस प्रतिशत फेल हो गए, तो पास हुए विद्यार्थियों की संख्या क्या है। अब सिंपल सी बात है, अगर हर एक चीज़ अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, अगर पैंतालीस प्रतिशत फेल हो गया है तो पास कितना हुआ होगा, एक सौ में से पैंतालीस माइनस कर लेते हैं, पचपन प्रतिशत जो है ना ये पास हुआ होगा। अब हमसे सवाल में टोटल तीन सौ साठ विद्यार्थी कहा है और पूछा है कितने पास हुए हैं, तो तीन टोटल है तीन सौ साठ और इसी का कितना पास हुआ है पचपन प्रतिशत, तो पचपन बटे एक सौ निकाल लेते हैं, एक जीरो से एक जीरो खत्म, एक पाँच से ग्यारह बार में, पाँच से दो बार में, दो से कट जाएगा ये अट्ठारह बार में, अट्ठारह और गुना ग्यारह कर लेते हैं, अठारह कम अट्ठारह और अठारह एक उन्नीस, एक सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर सिंह एक काम के आधे भाग को पाँच दिन में पूरा कर सकता है। ईश्वर सिंह जी, ईश्वर सिंह जो है वो एक काम के आधे भाग को पाँच दिन में, आधे भाग का मतलब एक बटे दो भाग को ये पाँच दिन में करते हैं, तो पूरा काम कितने दिनों में करेंगे, दो को पाँच से गुना कर लेते हैं, पूरा काम ये दस दिनों में करेंगे। जबकि याद राम एक बटे तीन काम को पाँच दिनों में, ये याद राम जी हैं, ये एक बटे तीन काम को ये पाँच दिनों में करते हैं, तो ये पूरा काम कितने दिनों में करेंगे, पाँच तिया पंद्रह। तो इसका मतलब ये एक आदमी है जो काम को दस दिनों में करता है, पंद्रह दिनों में, तो पूछ रहा है दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में करेगा, तो एलसीएम ले लेते हैं, क्या हो जाएगा एलसीएम तीस हो जाएगा। तो बारह बारह से दस से तीस में भाग लगाएंगे तीन और पंद्रह से तीस में भाग लगाएंगे दो, यही क्या है तो क्षमता है इसका। तो दोनों मिलकर काम पूछा है ना, समय बराबर क्या होता है कुल कार्य बटे क्षमता, जो एलसीएम होता है वही कुल कार्य हो गया, और जिसका समय निकालते हैं उसी की क्षमता से भाग लगाते हैं। तो दोनों मिलकर समय पूछा है तो दोनों मिलकर समय कितना है पाँच, तो पाँच से लगा दिए छः बार में, तो समय क्या हो जाएगा छः दिन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एक इक्वेशन दे रखा है और एक्स और वाई का मान हमसे पूछा है, तो बाय ऑप्शन भी बना सकते हैं। एक्स और एक्स का मान माइनस पाँच, वाई का मान तीन रख के देखेंगे नौ आता है, बाय ऑप्शन कर सकते हैं, बाकी बाय प्रोसेस हम लोग निकाल लेते हैं। सबसे पहले ये दो एक्स प्लस दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर नौ दिया है, फिर तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर ग्यारह दिया है। तो एक काम करते हैं, वाई को रिमूव करना है तो वाई के साथ नीचे में चार है तो ऊपर चार से गुना कर देते हैं, ऊपर में तीन है वाई के साथ तो नीचे तीन से गुना कर देते हो, यही हमारा कहानी खत्म हो जाएगा। चार से गुना करने का मतलब इन तीनों में, इसमें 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 तीनों में चार से गुना करना है, तो चार दूना आठ एक्स प्लस चार तिया बारह वाई बराबर नौ चौके छत्तीस, फिर तीन से तीनों में गुना, तीन को तीन से करते हैं, तीन तिया नौ एक्स प्लस चार तिया बारह वाई और ग्यारह तिया तैंतीस। अब इस दोनों इक्वेशन को माइनस कर लेते हैं, आठ एक्स में से नौ एक्स चला गया माइनस एक्स और एक प्लस वाई और प्लस बारह वाई माइनस वाई बारह वाई कैंसिल, छत्तीस में से तैंतीस माइनस हो जाएगा तो क्या मिलेगा, तीन मिलेगा। तो एक्स का मान क्या निकल कर आया, एक्स का मान निकल कर आया माइनस तीन। चलिए तो अब इसमें एक्स का मान माइनस तीन आया ना, और y का मान हम लोग निकाल लेते हैं, तो किसी एक इक्वेशन में x का मान रख लेते हैं, किसी भी एक इक्वेशन में, इसी में अगर x का मान x का मान रखते हैं तो दो और x का मान आया माइनस तीन, प्लस में है थ्री वाई और बराबर में पहले वाले इक्वेशन में नौ है, तो तीन गुना छः क्या हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा, माइनस छः को इधर भेज देंगे तो प्लस छः हो जाएगा, नौ और छः हो गया पंद्रह, बचा क्या तीन वाई बराबर पंद्रह, तीन से कट जाएगा पाँच बार में, y का मान क्या निकल कर आएगा पाँच, तो माइनस तीन पाँच देख लेते हैं किसमें, तो माइनस तीन पाँच इस ऑप्शन में ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 180 डिग्री के कोण से बड़ा तथा 360 डिग्री के कोण से छोटा कोण क्या कहलाता है। तो 180 डिग्री से अगर बड़ा होता है ना तो उसको अधिक कोण कहा जाता है। अगर 180 डिग्री सॉरी और 90 डिग्री से अगर, सॉरी इस क्वेश्चन में क्या है ना, इस क्वेश्चन में हमसे ये कहा है कि 180 डिग्री के कोण से बड़ा होना चाहिए और 360 डिग्री के कोण से छोटा, तो इसको बृहत कोण कहा जाता है। सम कोण तो 90 डिग्री वाला हो जाता है, अधिक कोण 90 डिग्री से अधिक होता है और 180 डिग्री से कम होता है। और न्यून कोण क्या होता है, तो 90 डिग्री से जो है ना, 90 डिग्री से 90 डिग्री से कम होता है, न्यून कोण 90 डिग्री से कम होता है। तो क्या होगा, 180 डिग्री के कोण से बड़ा तथा 360 डिग्री के कोण से छोटे कोण को बृहत कोण कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि n के सभी बहुभुज के सभी अंतः कोणों का योग क्या होगा। तो अंतः कोण के योग का जो फॉर्मूला होता है ना वो n माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी होता है। तो ऐसा ऑप्शन तो कहीं है नहीं भैया, ये समकोण में है। तो एक काम करते हैं, n माइनस टू, और इसको जो है ना, ये 180 को 180 को समकोण, एक समकोण में 90 होता है, समकोण गुना दो लिख सकते हैं और इस दो को एन से गुना करते हैं तो टू एन, फिर माइनस इस दो को दो से गुना करते हैं तो चार, तो दो minus two n minus four into में समकोण। देख लेते हैं किस ऑप्शन में ये पड़ा है, तो ये किस option two n minus four option number B में पड़ा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? तो राष्ट्रपति जो है ना वो राज्यसभा में कुल बारह सदस्यों को, टोटल बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं। और अनुच्छेद 80 के तहत जो है ना टोटल राज्यसभा में टोटल 250 सदस्य होनी चाहिए, लेकिन वर्तमान में अभी कितना है तो वर्तमान में 245 सदस्य हैं। और हमारे वर्तमान में अगर राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति जो है ना वो द्रौपदी मुर्मू है, द्रौपदी मुर्मू है। और अगर उपराष्ट्रपति की बात करें वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, जगदीप धनखड़ है, जगदीप धनखड़ है, जो कि किस पार्टी से हैं तो ये भाजपा से हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय संविधान के तहत पहला आम चुनाव कब करवाया गया? अच्छा, इस सवाल में जो है ना, इस सवाल में डाउट रहता है कि इसका उत्तर क्या होगा, और वाकई में इस ये सवाल डाउट वाला ही रह जाएगा। भारतीय संविधान के अंतर्गत पहला चुनाव कब करवाया गया? एक्चुअली में क्या हुआ था ना, प्रथम आम चुनाव ये 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को शुरू हुआ था और ये 21 अक्टूबर, सॉरी 21 अक्टूबर कहते हैं, 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन में संपन्न हुआ था। इतना दिन तक ये चला था, ठीक है। तो हमसे पूछा कब करवाया गया था, अगर ये पूछता है कब संपन्न करवाया गया था, अगर हमसे ये पूछा जाए कब संपन्न करवाया गया था तो उन्नीस सौ बावन में संपन्न हो गया था। तो इसका अब आंसर उन्नीस सौ इक्यावन भी सही है, उन्नीस सौ बावन भी सही है। तो अब बाकी डिपेंड करता है कि हमारा एग्जामिनेशन कौन सा से इसका उत्तर अगर एग्जाम में आए तो इसका उत्तर एग्जाम में एग्जाम में डिपेंड करता है कि वो कौन सा उत्तर इसका लेता है। तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो है ना पहला आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में में करवाया गया था। अगर संपन्न की बात करें कब समाप्त हुआ था तो उन्नीस सौ बावन में होगा। तो इसमें कन्फ्यूज़न है कि इसका कौन सा उत्तर सही माना जाएगा, बाकी आंसर तो हम बता दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2022 कॉमनवेल्थ गेम किस देश में आयोजित किया जाना है? मतलब ये तो हो चुका है कॉमनवेल्थ गेम 2022 किस देश में हुआ है, तो ये दक्षिण अफ्रीका के डरबन शहर में हुआ है। इसमें भारत जो है ना, इसमें भारत टोटल इकसठ मेडल इसमें जीता था। भारत टोटल इकसठ मेडल जीतकर, मेड मेढक लिख दिया भैया, मेडल में या ये कहाँ मजाक है, टोटल इकसठ मेडल मेडल टोटल इकसठ मेडल जीता था और जो कि इकसठ मेडल जीत कर चौथे स्थान पर भारत का क्रम था। और इस इकसठ मेडल में जो है ना, इकसठ मेडल में ये बाईस मेडल जो था, बाईस मेडल गोल्ड था, स्वर्ण पदक था और सोलह मेडल जो था वो सोलह मेडल सिल्वर था, बाकी के ब्रॉन्ज थे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कालिदास पुस्तक, कालिदास पुरस्कार किस किससे संबंधित है? तो कालिदास पुरस्कार जो है ना ये साहित्य से, साहित्य से, क्योंकि कालिदास भी एक साहित्यकार ही थे, कई सारे पुस्तक इन्होंने लिखे थे, जैसे कि कुमार संभवम, मालविकाग्निपुत्रम, ये इस तरीके के कई सारे पुस्तक थे। तो कालिदास पुरस्कार साहित्य से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थे? तो पहली महिला अगर अध्यक्ष की बात करें तो एनी बेसेंट है। अगर पहली, सॉरी, भार, पर, भारतीय राष्ट्रीय, हाँ ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष पूछा, पूछता ना, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, तब सरोजिनी नायडू होता, और सिर्फ प्रथम महिला अध्यक्ष पूछा गया तो एनी बेसेंट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो हरगोविंद खुराना को औषधि विज्ञान में नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में। और इनको नोबेल पुरस्कार किस चीज़ के लिए मिला था? तो प्रोटीन संश्लेषण की खोज के लिए, प्रोटीन संश्लेषण की खोज के लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील बुलर झील है, जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है। और उसके बाद अगर बात करें तो ये डल झील भी, ये डल झील भी जम्मू कश्मीर में ही पड़ता है। और चिल्का झील जो है ये उड़ीसा में। ये जो चिल्का झील है ना, ये भारत की सबसे बड़ी झील है, सबसे बड़ी झील है। और अगर विश्व की बात करें ना तो विश्व में ये दूसरी सबसे बड़ी झील है, दूसरी सबसे बड़ी झील है पूरे विश्व में। और ये पुष्कर झील है, ये राजस्थान में पड़ता है। राजस्थान के आ, कौन से शहर, राजस्थान के अजमेर में, हाँ अजमेर में ये पड़ता है। पुष्कर झील अजमेर में, राजस्थान में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारादीप बंदरगाह किस राज्य में है? तो पारादीप बंदरगाह जो है ना, ये पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में पड़ता है। पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में पड़ता है। और ये जो बंदरगाह है ना, ये गहरा बहुत है ये। और कहाँ पर ये बन जाता है? तो जहाँ महानदी जो है ना, महानदी बंगाल की खाड़ी में जहाँ मिलती है, महानदी जहाँ बंगाल की खाड़ी में जहाँ पर मिलती है, तो वहीं पर ये बंदरगाह है। और ज़्यादा गहराई होने के कारण जो है ना, यहाँ पर जहाज वहाज का आना जाना सही तरीके से काम हो जाता है, रोका जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आगे की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल मुख्यालय का जो का मुख्यालय है ना वो लंदन में है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना 1961 ईस्वी में इसका स्थापना हुआ है और वर्तमान में जो है ना इसमें टोटल 140 सदस्य देश हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी सेनानी को शेरे पंजाब कहा जाता है? तो शेरे पंजाब जो है ना, शेरे पंजाब लाला लाजपत राय को शेरे पंजाब कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं हम लोग। पुलित्जर पुरस्कार किससे संबंधित है? तो ये जो पुलित्जर पुरस्कार है ये जर्नलिज्म से संबंधित है, पत्रकारिता से संबंधित है पुलित्जर पुरस्कार। और ये पुलित्जर पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई? तो 1917 ईस्वी से पुलित्जर पुरस्कार की शुरुआत हुई है। और अगर 2022 में बात करें तो पुलित्जर पुरस्कार किसको दिया गया है? तो टोटल चार व्यक्ति को दिया गया है, जिसमें से एक जो है ना, एक दानिश सिद्दीकी है, दानिश सिद्दीकी है, जो ये ज़्यादा इनका फेमस रहा क्योंकि ये मरणोपरांत इनको ये पुलित्जर पुरस्कार 2022 में प्रदान किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चलित न्यायालय किन इनका मानस पुत्र है? मतलब ये चलित न्यायालय जो है ना, मोबाइल चलित तो मोबाइल हो जाता है इंग्लिश में, पता नहीं क्या हो जाएगा। चलित मोबाइल सॉरी चलित न्यायालय किसका, मतलब चलित न्यायालय किन की देन है? तो ये सबसे पहले प्रस्ताव जो है ना ये ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के ये then है। और ये चलित न्यायालय की बात करें तो सबसे पहले इसका उद्घाटन 2007 में हुआ था, हरियाणा से ये प्रारंभ हुआ था, हरियाणा से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में रेल सर्वप्रथम कब चली? तो ये पीछे भी सेट में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि अट्ठारह सौ तिरपन में रेल चली थी। और ये किसके समय में? तो लॉर्ड डलहौजी के समय में, लॉर्ड डलहौजी के समय में प्रथम रेल चली थी। और कहाँ से कहाँ तक? तो बॉम्बे से, बॉम्बे से ठाणे तक चली थी और ये टोटल 34 किलोमीटर की दूरी तय की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे राष्ट्रगान के गायन का समय कितना सेकेंड होना चाहिए? तो राष्ट्रगान जो है जनगण मन, उसको बावन सेकेंड का समय होना चाहिए गाने के लिए। और राष्ट्रगान जनगणमन सबसे पहले जो है ना 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में सबसे पहले, कलकत्ता अधिवेशन में सबसे पहले गाया गया। और ये जनगणमन को कौन लिखे थे? तो, तो रविंद्रनाथ, रविंद्रनाथ टैगोर लिखे थे। और ये अपने देश के साथ साथ जो है ना ये बांग्लादेश का भी जो राष्ट्रगान है आमार सोनार बांग्ला, बांग्लादेश का है आमार सोनार बांग्ला बांग्लादेश की ये राष्ट्रगान है और ये भी रविंद्रनाथ टैगोर ही लिखे थे। और उनको रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 ईस्वी में मिला था। किस चीज़ के लिए? तो इनका एक पुस्तक था, साहित्य के लिए मिला था, पुस्तक है इनका गीतांजलि के लिए इनको मिला था। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो है ना वो राष्ट्रपति करते हैं। चलिए तो भारत के राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। और मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो हमारे देश के पचासवें जो है ना, पचासवें मुख्य न्यायाधीश है ये, इनका क्या नाम है? धनंजय चंद्रचूड़। हाँ यही है, धनन धनंजय धनंजय चंद्रचूड़, चंद्रचूड़ है, धनंजय चंद्रचूड़। चलिए नेक्स्ट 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 क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे का रंग सूचक होता है। तारे का रंग जो होता है ना उसके ताप का सूचक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की आवाज़ को किस स्केल पर मापा जाता है? ध्वनि की तीव्रता को डेसिबल में मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर कुकर खाना बनाने का, प्रेशर कुकर में खाना बनाने का समय कम लेता है क्यों? प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों बन जाता है? क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर का जो क्वथनांक होता है ना वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्का चुंबक किससे बनाया जाता है? तो सॉफ्ट आयरन से पक्के चुंबक बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर द्वारा क्या घटाया बढ़ाया जा सकता है? तो ट्रांसफार्मर जो है ना एसी और डीसी, सॉरी एसी डीसी को नहीं, सिर्फ एसी वोल्टता को जो है ना एसी को ये घटा और बढ़ा सकता है ट्रांसफार्मर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रो एलपीजी किसका मिश्रण? एलपीजी मिश्रण है। तो एलपीजी प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण है, मुख्य रूप से ब्यूटेन रहता है, तो इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन है, तो इस कंडीशन में हम लोग ब्यूटेन को लगाएंगे क्योंकि मुख्य रूप से ब्यूटेन रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंसाने वाले गैस किस रूप में जाना जाता है? हंसाने वाले गैस नाइट्रस ऑक्साइड है, एन टू ओ। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सबसे अधिक क्रियाशील है? तो ऑप्शन के हिसाब से सोडियम जो है ना, सोडियम सबसे अधिक क्रियाशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकेल का रासायनिक प्रतीक क्या है? तो हम लोग जानते हैं निकेल का रासायनिक प्रतीक एन आई है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या है? तो हम लोग जानते हैं स्थितिज ऊर्जा का जो सूत्र है ना वो एम जी एच, स्थितिज ऊर्जा एम जी एच और हाफ एम we square होता है <coughs> गतिज ऊर्जा का, और ये P square by two M होता है संवेग का। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा घरेलू उपकरण ओजोन परत को प्रभावित करता है? तो रेफ्रिजरेटर ओजोन परत को प्रभावित करता है क्योंकि इससे जो है ना सी एफ सी गैस निकलता है। और ये पहले होता था क्योंकि पहले फ्रिज में जो है ना फ्रेऑन का प्रयोग किया जाता था, जिसके वजह से सीएफसी गैस निकलता था। अब फ्रिज में क्या होता है ना, टेट्राक्लोरोएथेन का एथेन का प्रयोग है, टेट्राक्लोरोएथेन का प्रयोग किया जाता है, जो कि ज़्यादा मात्रा में सीएफसी गैस नहीं निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में हड्डियों की संख्या कितनी है? तो भाई साहब मनुष्य में हड्डियों की संख्या 206 है। चलिए आगे का सवाल है, किस बल के कारण दूध से क्रीम अलग होती है? तो दूध से क्रीम निकालने की जो मशीन होती है ना, वो अपकेंद्री बल पे कार्य करती है। साथ ही साथ वॉशिंग मशीन, वॉशिंग जो मशीन होती है वो भी अपकेंद्री बल पर ही कार्य करती है। और अभिकेंद्री बल क्या हो जाएगा? अभिकेंद्री बल में हो जाएगा कि इलेक्ट्रॉन जो केंद्र परमाणु में इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगाते हैं वो अभिकेंद्रीय बल। आ, किसी भी ग्रह के चारों ओर, किसी भी ग्रह के चारों ओर कोई उपग्रह अगर घूमते हैं या, या कोई सूर्य के चारों ओर कोई ग्रह घूम रहे हैं तो ये सारा अभिकेंद्रीय बल के कारण। तो अभिकेंद्रीय बल क्या होता है ना कि केंद्र की तरफ बल लगता है और अपकेंद्रीय में केंद्र के बाहर बल लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रबर के बल्कनीकरण करने के लिए प्राकृतिक रबर में क्या मिलाया जाता है? तो बल्कनीकरण के लिए ना रबर में सल्फर मिलाया जाता है। और इसी से रिलेटेड एक ऐसा ही सवाल बनता है गैल्वेनाइजेशन वाला। गैल्वेनाइजेशन में क्या होता है, लोहे पर जिंक की परत को चढ़ाया जाता है, जिंक की परत को चढ़ाना गैल्वेनाइजेशन कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का सिद्धांत कौन दिए थे? तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का सिद्धांत फैराडे दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप बढ़ने पर वस्तु की चालकता घटती है। ताप बढ़ने पर धातु की, सॉरी वस्तु बोल दिए, ताप बढ़ने पर वस्तु की चालकता घटती है। यही अगर अर्धचालक धातु की जगह जो है ना, धातु की जगह पर अर्धचालक अगर रहता तो अर्धचालक की चालकता क्या होती है, तो बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत हीटर के तार को काट कर छोटा कर दे तो विद्युत की खपत पहले से, तो विद्युत तक के तार को अगर काट कर छोटा भी कर देते ना तो उससे विद्युत खपत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। चलिए नेक्स्ट हमारा आज अड़तालीस क्वेश्चन का ही सेट है। आज हमारा लास्ट, लास्ट सवाल है, ध्रुव पर चुंबकीय सुई की स्थिति होती है, तो ध्रुव पर चुंबकीय सुई की स्थिति ऊर्ध्वाधर होती है। चलिए तो आज अड़तालीस सवाल ही हम लोग करते हैं और आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।